आज के जन में जातक सुन्दर, मजबूर शरीर वाले, बिभिन प्राइब। प्रकार के वस्त्र और आभुषणों को धारन करने वाले होते हैं। तुला रासी में प्रवेश कर जाएंगे और अगले धाई दिनों तक तुला रासी में ही चलते रहेंगे। आज प्रतेक जातकों पर दो पहर दो बजे तक कन्या रासी का प्रवाव और ततपस्चा तुला रासी का प्रवाव मिलता रहेगा। और मन मुताविक उत्पादक्ता मिलती जाएगी। मानसिक और इस्थिर्ता, टालू प्रवृत्ती और किसी काम में सहीयोग ना मिलने का अंदेशा भी बनता है। हलाकि विभागी सहीयोग कायम रहेगा और आर्फिक लाव के स्थिति मनमुताविक बनी रहेगी। मगर कारेच छेतर में महतुपूर निर्णय लेने में सावधानी भरतनी चाहिए। आज की तिति बहुत ही पवित्र तिति एक आदसी है, इस दिन चावल का सेवन वर्जित है। साथ ही छोटे बच्चों के नामकरण संसकार की तिति, अनप्राशन और पूराने मकान में ग्रिह प्रवेश की तिति आज बहुत अच्छी है। प्रवाव, उनके अपने कारकों और महादसा की अनुसार भी मिलता रहे दा। मेश राशी के जात्कों के लिए कारेच्षित के उद्देश से आज का दिन बहुत अच्छा है। प्रवाव का आत्मिश्वास और रुज्यास तर दोनों बहा हुआ रहेगा। हर काम आसानी से संपन होंगे। भावनात्मक जुड़ाव मजबूत होगा। साजेदारी के कामों में लाह मिलेगा। मगर दोसारोपन की संभावना। ब्रवात्मक इस्थित्री का उतार चड़ाव। मा के सहस्त की चिंता और याद्दास्त में कमजोरी संभावित है। हलाकि आपकी कारी ओजिनाओं में अधिकारियों का सहियोग बना रहेगा। नीजी संबंद प्रगाड होंगे। बिवा संबंदी मामलों में अनकूलता मिलेगी। अध्यन अध्यापन में सफलता मिलेगी। वसंतान संबंदी मामलें अनकूल रहेंगे। साथ ही पारिवारिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी और सम्मानित किये जाएंगे। ब्रिश राजिके जात्कों के लिए चंद्रमा पंचम भाव में दोपहर तक तरपस चाथ छठमे भाव में प्रभावी रहेंगे स्वास संबंधी जटिलताएं संभावित हैं समय समय पर उचित चीकित सकी ये परामर्स लेते रहना चाहिए और मन में अनावस्यक रूप से भाव रस्ता बनी रहेगी हाला कि आपकी कारी ओजना सुचारू ढंग से चलती रहेंगी और प्रतियोगी भावना बिक्सित होगी सासन सताव अधिकारियों का सही योग बना रहेगा अभिश्ट मित्रों से मुलाकात होगी रुका हुआ धन वापस मिल सकता है संतान संबंधी मामलों में अनकूलता बनी रहेगी अध्यान ध्यापन के लिए आज का दिन सामानी रहेगा सफलता के लिए प्रियास जारी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं मित्रों डासर के राशिस्वामी बुद्ध प्रियास पती के साथ है आत्मिश्वास में उतार चड़ाव के साथ नए अनुभाव प्राप्त होंगे रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी मगर निरने लेने में परेशानी महसूस होगी हलाकि आदरनिय व्यक्तियों या उच्च अधिकारियों की प्रेणा लाउदायक सिद्ध होगी चंद्रमा दोपहत तक चत्वत भाव में तत्वश्चाद पंचम भाव में चले जाएंगे नए आयाम अस्थापित होंगे और नई कार्यों जनाओं के लिए अतिरिक तुर्जा का संचार होता रहेगा कुछ अतिरिक तदायित और रचनात्मक रियसिलता के साथ सीखते रहने की प्रवरित्ती भी बनी रहेगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा साकारात्मत तेरना में महिला वर्ग की भूमिका भी महत्कून होगी सक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और स्वास संबंधी आवसक्षा उधानी बनाए रखे करकरासी के जात्कों के कारेचेतर की अतिय प्रिजिम्मेदारी बनी रहेगी आज का दिन सफलता भरा रहेगा आपका आत्मिश्वास और उर्जास्तर दोनों हर काम संपन करने के लिए सक्षम होंगे रुके हुए काम संपन होंगे बड़े कामों में नीवेश का योग बनता है अधिक जोखिम वाले अधिक निर्णे लाहुदाय कहोंगे सिक्षा प्रत्य योगिता में सफलता मिलेगी, ग्रिहोप योगी वस्तों में ब्रिद्धी योगी और किसी समारों में सामिल होने का मौका मिलेगा स्वास संबन्धी मामलों में साउधानी रखनी चाहिए साथ ही दो पहर के बाद माता के स्वास्त में सुधार और अनावश्यक मानसिक दबाव में कमी और मन में नकारात्मक विचारों में भी सुधार संभावित है सिंग राशिके जात्कों के लिए सकारात्मक प्रयासों का दोर जारी रहेगा और कारेच्छेतर के विकास की मामसिक्ता बनी रहेगी, आपके मेहनत और दिलिच्छा सक्ती से कारेच्छेतर के विस्तार में मदद मिलेगी चंद्रमा आपके दूसरे भाव भन भाव में दोपहर तक चलते रहेंगे तरपस्चात पर आक्रम भाव में प्रवेश कर जाएंगे लगभग सारे प्रयाद सार्तक होंगे विभागी अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा और रुके हुए काम संपन होंगे ब्यावसाईक और आठिक ममलों में मन मुताबिक लाह मिलेगा विद्यातियों के लिए आज का दिन सफलता दायक रहेगा नीजी रिस्ते प्रगाड होंगे मगर भविस की योजनाओं को किसी से साधा ना करें बिरोधियों और नकारात्मक विचारों वाले वेक्तियों से दूर रहें और स्वास्त संबल्धी आवसक सावधानी बनाए रखें कन्याराशी के जात्कों के वाणी में तेजसिता और प्रभावी धंक से पेस करने की रचनात्मक पहल जारी रहेगी सामाजीक मान पर तिष्ठा बढ़ेगी सरकारी कर्मचारी लाभानीत होंगे साज्यदारी वाँ मित्र जनों से लाव संभाव है नई व्यावसाई की जोजनाओं के प्रयास सार्थक होंगे और यातरा का संकेत मिलता है सिक्षा प्रद्योगता में मेहनत करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखें स्वास समंद्री जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए और मना हिस्तिती को संतुलित रखें साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं तुलारासी वाले जातकों के लिए आज का दिन सावधानी भरादी देगा हलाकि रचनात्मक सक्रियता विक्सित होगी आर्थिक लाव और सामाजिक मान पतेष्ठा पूरे दिन बनी रहेगी कारेच छेतर में सकारात्मक प्रणा मिलती रहेगी नई कार्यों जनाव में सासन सब्ता वाधिकारियों का सही योग मिलता रहेगा मिद्यातियों के लिए समय अनकूल है मगर महत्पुन निने लेने में और सास संबंधी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए सिक्षा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल है और सामाजिक समारोह में सामील होने का मौका मिलेगा मगर मन को इस्थे रखने का पर्यास करें अपवएक व नियान्तित करें और वहा हम सावधानी से चलाएं बिस्चे करासिके जात्कों के लिए आज का दिन अच्छे कामों में खर्च और व्यावसाई कुन्नती के लिए सहयोग करेगा कारी ओजनाय सु चारू ढंक से चलती रहेंगी आर्थिक लाव की स्तिती सामान रहेगी और संतान संबंदी मामलों में यातरा का संकेत मिलता है मगर आत्मिश्वास में कमी अपव्याय और अनावसक चिंता भी संभावित है और स्वास संबंदी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान है सिक्षा प्रत्योगिता में सहयोग मिलेगा पारिवारिक सुख सौहाद में बिद्धी होगी और नेजी संबंद प्रगार होंगे और अपने सामान के तति सचेत रहें चोरी होने या खोने का अंदेशा बनता है धनुराशिके जात्मों के आर्थिक लाव के स्थिति मन मुताविक बनी रहेगी म सकारात्मक उत्साह जारी रहेगा और भाईयों के सहयोग से रचनात्मक सकरियता में बिध्धी होगी सरकारी काम काइद पूरे होंगे और परतियोगी भावना बिख्षित होगी सफल रहेगी मगर वारी की मिर्दूलता बनाये रखें संतान समधी सुभ समाचार मिल सकता है द्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल है नए रिष्टे की बुनियाद मजबूत होगी भागेवस काम पूरे होंगे और वैवाइक मामले सफल रहेंगे मकर राशि के जात्कों के लिए दीनफर का समय कारी योजनाओं के विकास और सुधार के साथ साथ विकारीयों के दिशा निर्देश और सहीयोगियों साथ के साथ व्यतित होगा अपनी योजनाओं का नेतरित सफलता पूर्वक धंक से करते रहेंगे नई भी व्यावसाई की योजनाओं सफलिभूत होंगी आठिक लाफ मन मुताविक मिलता जाएगा कारेशित से सम्मधित यात्राइं हो सकती है साजेतारी से अतिरिक्त आय संभव है अध्यान अध्यापन के लिए समय अनकूल रहेगा माहौल को अपने अनुरूप करने में सफल रहेंगे और पारिवारिक सुख सवार्य और गिद्धी होगी मगर स्वास सम्मंधि और संतान सम्मंधि छिंता प्रभावित कर सकती है किसी बात को लेकर प्रतिष्ठा और स्वावी मान का मुद्दा ना उठ ले दे कुम्परास के जात्कों के लिए कुछ मामलों में आज का दिन भागेशाली रहेगा कोई बड़ी जिम्मेदारी पूरी हो सकती है नई कारी ओजनाओं में मदद मिलेगी और आर्थिक धार्मिक भावना में बिद्धी होगी अपनी योजनाओं में सुधार का मौका मिलेगा नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनिकूल रहेगा आर्थिक मामलों में अनावर्शक वाद विवाद संभावित है और कुछ कामों में भ्रम और रुकावट की संभावना भी बनती है शिक्षा प्रत्यों किता में सफलता मिलेगी संतान संबंधी जिम्मेदारियों में तनाव के साथ साथ भावनात्मक लगाओ बना रहेगा और स्वास संबंधी जटिल्ताओं पर ध्यान रहना चाहिए मीन राशी के जात्मों के लिए आज का दिन अधिक परिस्रमा और भाग दोड़वाला बना रहेगा कारेच्षेत्र में मेहनत की प्रवित्ती जारी रहेगी छोटी याद्राभी संभावित है मगर मन मताविक आर्थिक लाव में कमी महसूस होगी दोपहर बाद चंद्रमा के आठमे भाव में चलने से मन में नकारात्मक भाव और उत्साहिंता की इस्थिती संभावित है मगर आपको अपने प्रयास जारी रखने चाहिए आठिक लाव मिलता रहेगा मिध्यात्यों के लिए आज का दिन सामानने होगा अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी स्वास संभन्धी मामलों में सावधानी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाय